डियर स्टूडेंट, आप सभी के STUDY Commerce and English Guruji channel में स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे बैंक समाधान विवरण के पत्र के जो क्रियात्मक प्रश्न है उनसे स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम रोकड़ बही के डेबिट शेष से बैंक समाधान विवरण पत्र कैसे तैयार करते हैं, इस मतलब क्रियात्मक प्रश्न क्रमांक एक से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल में अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन तुरंत पहुँच सके। इसलिए सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आप तक जो है उस, उसकी जानकारी पहुँच पाएगी। तो चलिए पहला जो क्वेश्चन है वह है 30 अप्रैल 2000 को ए के बैंक खाते में उसकी रोकड़ बही के अनुसार चालीस हज़ार रुपये नामे थे। आगे यह पाया गया कि आगे यह पाया गया। तो सबसे पहले हमको देखना है कि कौन से शेष को लेकर के हम बैंक समाधान विवरण पत्र बना रहे हैं। तो यहाँ पर है रोकड़ बही के डेबिट शेष को लेकर के हम बैंक समाधान विवरण पत्र बना रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने बताया था चार्ट के माध्यम से कि किसको हमको प्लस करना है, किसको माइनस करना है। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप पिछले वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि इसमें आपको कुछ समझ में नहीं आएगा अगर आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है और किसको प्लस करना है किसको माइनस कर रहा है अगर आप नहीं जान रहे होंगे तो। तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन में देखिए, तीस अप्रैल दो हज़ार को ए के बैंक खाते में उसकी रोकड़ बही के अनुसार चालीस हज़ार रुपये नामे थे। नामे थे मतलब डेबिट शेष था, ठीक है, डेबिट शेष मतलब विकलांग शेष है चालीस हज़ार रुपये। और यह पाया गया कि बोल रहा है पैंसठ हज़ार रुपये बैंक ड्राफ्ट बैंक में संग तो संग्रहित होकर जमा हो गए, परंतु रोकड़ बही में नहीं लिखे गए, ठीक है। तो पैंसठ हज़ार रुपये बैंक ड्राफ्ट में संग्रहित हो गए, बैंक में संग्रहित होकर जमा हो गए, मतलब हमारे खाते में जो है पैंसठ हज़ार रुपये अकाउंट में क्रेडिट हो गया, डल गया है अकाउंट में, लेकिन हमारे रोकड़ बही में इसका लेखा नहीं कर पाए, तो उसको हम क्या करेंगे, लिखेंगे। चूँकि हमारे खाते में पैसा जमा हुआ है, मतलब हमारा पासबुक का बैलेंस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, इसलिए हम रोकड़ बही में नहीं लिखे हैं, तो रोकड़ बही में हम उसको क्या करेंगे, जोड़ेंगे, ठीक है, रोकड़ बही में जोड़ेंगे, ठीक। उसके बाद दूसरा है, <clears throat> पहला का देख लीजिए, तो हमने क्या लिखा, ये देखिए इसका विवरण, रोकड़ बही अनुसार डेबिट शेष करके लिखेंगे बैंक समाधान विवरण तीस अप्रैल 2000 को, इस प्रकार से फिर विवरण विस्तार राशि और राशि इसका फॉर्मेट है। इसमें रोकड़ बही अनुसार डेबिट शेष करके है चालीस हज़ार रुपये, जोड़ा में पहला में हो जाएगा बैंक ड्राफ्ट बैंक में संग्रहित होकर जमा हो गए, परंतु रोकड़ बही में लेखा नहीं, क्योंकि बैंक ड्राफ्ट हमारे बैंक में जमा हो गया मतलब हमारे पासबुक में तो राशि ज़्यादा हो जाएगा और रोकड़ बही में उसका लेखा नहीं है तो उसमें राशि जो है कम शो करेगा, इसलिए हम रोकड़ बही में इसको जोड़ेंगे, तब ना जहाँ दोनों का पासबुक और रोकड़ बही का राशि जो है बराबर आएगा, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे। फिर दूसरा जो है वह छः हज़ार रुपये के चेक छः हज़ार रुपये के चेक जो है बैंक में हमने क्या किया, छः हज़ार रुपये के चेक बैंक में जमा कराए, परंतु उनका संग्रहण नहीं हुआ। छः हज़ार का हमने चेक तो जमा करा दिया, तो हम जब भी जमा कराते हैं चेक को बैंक में तो हम अपने रोकड़ बही में लिख करके बैंक में भेज देते हैं, ठीक। तो हमारे रोकड़ बही में उतना पैसा हमने जो है प्लस कर दिया, लेकिन वास्तव में हमारे पासबुक में उतना पैसा ऐड नहीं हुआ है, चढ़ा नहीं है, उतना पैसा डला नहीं है हमारे बैंक खाते में। तो हमारा बैंक खाते का बैलेंस कम दिखाएगा, और जबकि रोकड़ बही का बैलेंस क्या होगा, ज़्यादा दिखाएगा, क्योंकि हमने वो छः हज़ार को उसमें प्लस कर दिया इसलिए ज़्यादा दिखाएगा। चूँकि हमारा पासबुक का बैलेंस जो होता है वह सही होता है, इसलिए हम इसको क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। रोकड़ बही में से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो दोनों का बैलेंस क्या हो जाएगा, बराबर आ जाएगा, ठीक है। इसलिए हमको इसको क्या करना है, माइनस करना है। तो हमने यहाँ पे लिख दिया चेक संग्रहण हेतु भेजा गया परंतु जो है संग्रह नहीं हुआ, चेक संग्रहण हेतु भेजा गया परंतु चेक संग्रह नहीं हुआ। तो हमने यहाँ पर देखिए लिख दिया है छः हज़ार रुपये, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन में लिखा है कि तीसरा है बैंक द्वारा विनियोगों पर एकत्रित ब्याज के तीन सौ पचास रुपये पासबुक में क्रेडिट है तथा बैंक व्यय के चालीस रुपये डेबिट है। तो देखो तीन सौ पचास रुपये हमारे बैंक पासबुक में क्रेडिट, पासबुक में देखिए दो प्रकार का कॉलम होता है, एक होता है डेबिट और एक होता है क्रेडिट। तो डेबिट जो है हमारे द्वारा निकाली गई राशि को बता बताता है, पासबुक का जो डेबिट पक्ष है वो हमारे द्वारा निकाली गई राशि को बताता है। मतलब बैंक से हम जो भी राशि निकालते हैं या जो भी पेमेंट करेंगे वो हमारे डेबिट पक्ष में लिखाएगा और मतलब बैंक पासबुक में लिखाता है, ठीक है। और उसके बाद जो भी राशि हम जमा करते हैं या कोई जमा कर देता है या बैंक के द्वारा ब्याज का या लाभांश का जमा होता है तो उसको भी हमारे क्रेडिट पक्ष में ही शो होता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, बैंक से अगर हम पैसा निकाल रहे हैं या भुगतान कर रहे हैं तो राशि डेबिट पक्ष में लिखाएगा, और बैंक में अगर हम राशि जमा कर रहे हैं या हमको कहीं से राशि जमा हो रही है हमारे खाते में, वह राशि जो है हमारे क्रेडिट पक्ष में शो होगा। चूँकि यहाँ पर तीन सौ पचास रुपये पासबुक में क्रेडिट पक्ष में शो हो रहा है, मतलब ये हमारे पासबुक में बैंक द्वारा जो है विनियोग पर एकत्रित ब्याज, ब्याज जो है, ब्याज का हमारे तीन सौ पचास रुपये मिला है हमको, हमारे खाते में प्लस हुआ है, ठीक। और बैंक ब्याज का हमारे खाते से माइनस हुआ है, माइनस मतलब घटा है। तो जो भी राशि हमारे खाते में प्लस हुआ है तो उसका हम रोकड़ बही में भी उसको जोड़ना पड़ेगा हमको, इसलिए क्योंकि बैंक बैलेंस ज़्यादा दिखाएगा और रोकड़ बही का जो बैलेंस है वो कम दिखाएगा, तो दोनों को बराबर करना है हमको। तो रोकड़ बही का बैलेंस में हम तीन सौ पचास रुपये का ऐड कर देंगे और बैंक व्यय का जो चालीस रुपये हमारा डेबिट हुआ है, मतलब माइनस हुआ है, उसको हम रोकड़ बही में घटा देंगे, ठीक है। रोकड़ बही में क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो पहला एक है, दो तरह से होगा। पहला जो होगा वो है यहाँ पर देखिए लिखे हैं बैंक द्वारा विनियोगों पर एकत्रित ब्याज जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं है, तो तीन सौ पचास रुपये हमने इसको जोड़ा है क्योंकि ये जो है हमारे बैंक पासबुक में क्रेडिट हुआ इसलिए हमने जोड़ दिया, ठीक है, क्योंकि ये हमको मिला है तीन सौ पचास रुपये और रोकड़ बही में एंट्री नहीं हुआ इसलिए इसका एंट्री कर दिए। दूसरा जो है बैंक व्यय के लेखा जो क्योंकि रोकड़ बही में नहीं है, रोकड़ बही में नहीं है तो बैंक ने तो अब हमारे खाते से चालीस रुपये माइनस कर दिया, जबकि हमने रोकड़ बही में उतना रुपया माइनस नहीं किया, इसलिए हमको इसको इसको भी क्या करना पड़ेगा, रोकड़ बही में माइनस करना पड़ेगा, इसलिए हमने इसको क्या किया, घटाया करके लिख दिया है चालीस रुपये। तब जा करके हमारा जो बैलेंस है, पासबुक का बैलेंस और रोकड़ बही का बैलेंस बराबर आएगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब इनको क्या कर दिए हम, इनको हमको जोड़ना है। ऊपर वाला जो भी लिखे हैं उन सबको यहाँ पे विस्तार राशि वाले कॉलम में लिखते हैं एक दो तीन करके। यहाँ पर जो भी है उसका योग करके यहाँ पे लिखते हैं छः तिरसठ हज़ार तीन सौ पचास और चालीस हज़ार और तिरसठ हज़ार तीन सौ पचास को जोड़ेंगे तो एक लाख तीन हज़ार तीन सौ पचास। घटाया में दो कम दो पॉइंट है, यहाँ पर छः हज़ार और चालीस और छः हज़ार चालीस को योग कर दिए। अब एक लाख तीन हज़ार तीन सौ पचास में छः हज़ार चालीस रुपये को माइनस करो, कितना आ गया, संतानवे हज़ार तीन सौ दस रुपया। इसको हम लिख देंगे पासबुक के अनुसार क्रेडिट शेष करके संतानवे हज़ार तीन सौ दस रुपया लिख देंगे, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन का जो क्या बोलते हैं हल है, ये इस प्रकार से बनेगा। आप इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए, इस प्रकार से आपको बनाना है। फिर उसके बाद हम आगे दूसरे क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन में देखिए, दूसरा क्वेश्चन को हम प्रश्न से समझते हैं पहले। दूसरा क्वेश्चन में लिखा है इकतीस मार्च 2006 को इकतीस मार्च 2006 को राम की रोकड़ बही का बैंक स्तंभ दो हज़ार रुपये शेष दिखाता है। राम के रोकड़ बही का बैंक स्तंभ कितना दिखा रहा है, दो हज़ार रुपये शेष दिखा रहा है। मतलब हम लिखेंगे रोकड़ बही का डेबिट शेष लिखेंगे दो हज़ार रुपये, ठीक है। पासबुक से मिलान करने पर, पासबुक से मिलान करने पर ज्ञात हुआ कि पाँच सौ रुपये चेक जो उसने बैंक में जमा कराए थे, पाँच सौ रुपये का जो चेक था उसने बैंक में जमा कराया था, वो इकतीस मार्च तक संग्रहित नहीं हुए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमने जब भी पास मतलब चेक को जमा करते हैं संग्रहण के लिए, जो जो भी चेक में हमको मिलता है किसी से दूसरे से, उसको हम संग्रहण करने के लिए बैंक में देते हैं, ठीक। तो बैंक में अगर संग्रहण नहीं हो रहा है तो हमको उसको रोकड़ बही में से माइनस करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि हमने जो है उतना रुपया जो है रोकड़ बही में आगे से लिख करके हम बैंक भेज दिए थे। क्योंकि हम जब भी बैंक भेजते हैं किसी चेक को तो हम लिख देते हैं बैंक खाता विकलांग रोकड़ खाता से करके लिख देते हैं, ठीक है। तो रोकड़ बही में हमने इसको तो एंट्री कर दिया था, लेकिन हमारे पासबुक के जो पासबुक में इसका एंट्री नहीं हुआ, क्योंकि हमारा वो जो चेक था वो संग्रह ही नहीं हुआ किस तारीख तक, इकतीस मार्च तक। क्योंकि हम इकतीस मार्च तक जो है बैंक समाधान विवरण पत्र बना रहे हैं, उस तारीख तक संग्रहण नहीं हुआ, इसलिए हमको उसको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला जो है वो पाँच सौ रुपये का चेक जिसको हमने संग्रहण के लिए भेजा था लेकिन संग्रह नहीं हुआ तो उसे माइनस कर देंगे। दूसरा लिखा है कि उन्होंने तीन सौ पचास रुपये के चेक दिए थे, चेक दिए तीन सौ पचास रुपये के चेक।
चेक दिए थे जो उस दिन बैंक में जमा बैंक में भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए। अब तीन सौ पचास रुपये का चेक दिए थे, उस दिन बैंक में भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ। यहाँ इसका कहना यह है कि तीन सौ पचास रुपये का चेक हमने किसी दूसरे को दिया था, ठीक है, वह जो भुगतान के लिए बैंक में प्रस्तुत नहीं हुआ। तो मान लीजिए हम जो है बैंक कोई भी चेक हम देते हैं किसी दूसरे को, तो हम अपने रोकड़ बही में लिख देते हैं कि जिसका भी, जिसको भी दिया उसका नाम और बैंक खाता से करके, तो हमारे उतनी राशि जो है बैंक कॉलम से माइनस हो जाती है, उतनी राशि को हम घटा देते हैं हमारे बैंक बैलेंस से, ठीक है, क्योंकि उसका भुगतान किया इसलिए बैंक बैलेंस से घट जाएगा, है ना। जैसे आपके पास रोकड़ रहता है, आप आप किसी को भुगतान करते हैं, आपके पास एक हज़ार रुपये है, पाँच सौ का भुगतान कर दिए तो आपके पास बचा कितना, तो पाँच सौ रुपये। ठीक उसी प्रकार से हम बैंक जो बैलेंस है उसमें से उतनी राशि को माइनस कर दें जितना का हमने भुगतान कर दिया है, ठीक है। तो ये हो गया। फिर दूसरा है, अब इसको भुगतान कर दिया तो हमने तो लिख दिया है, माइनस कर दिया है, लेकिन भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं किया इकतीस तारीख तक, तो हम उसको क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा का कैसे बनेगा, दूसरा का बनेगा, यहाँ पे लिखेंगे रोकड़ बही अनुसार डेबिट शेष दो हज़ार रुपये, ठीक। जोड़ा चेक भुगतान है तो बैंक में प्रस्तुत नहीं हुआ, तीन सौ पचास रुपये का जो चेक था वो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ, चूँकि हमने रोकड़ बही में इसको क्या कर दिया था, माइनस कर दिया था, लेकिन हमारे हाँ, पासबुक में ये तो हमारा क्या हुआ, माइनस नहीं हुआ, इसलिए हमारा पासबुक का बैलेंस ज़्यादा दिखाएगा और रोकड़ बही का बैलेंस कम दिखाएगा, इसलिए हमको इसको क्या करना पड़ेगा, इसको जो है हमको जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। इसको जोड़ना है क्योंकि उतना रुपया हम हमारा जो है पासबुक से माइनस नहीं हुआ है और रोकड़ बही से माइनस हो गया है, तो अब दोनों को बराबर करना है। क्योंकि पासबुक में जो अमाउंट है वही सही होता है, रोकड़ बही का जो अमाउंट है वो जो है आपको केवल जोड़ना और घटाना है, तब जा कर के सही आएगा, ठीक है। तो चेक भुगतान है तो बैंक में प्रस्तुत नहीं हुआ करके तीन सौ पचास रुपये हम ऐड कर देंगे। दूसरा में है बैंक द्वारा ब्याज राशि राशि जो है जमा किया लेकिन रोकड़ बही में लिखा नहीं। दूसरा जो पॉइंट है यहाँ पर से लिया गया है, उनकी जो आ, <clears throat> पहला पॉइंट को अब मैं बता देता हूँ, एक संग्रहण के लिए भेजा गया चेक था, यहाँ पर जो है संग्रहण हेतु भेजा गया चेक जो संग्रह नहीं हुआ उसको हम पाँच सौ रुपये को माइनस मतलब घटाए हैं, क्योंकि हमने उसको रोकड़ बही में लिख दिया था। चूँकि रोकड़ बही में लिखा था और संग्रहण के लिए बैंक भेज दिया था, हमने ये सोच करके भेजा था कि हमारे बैंक पासबुक में यह राशि जो है जमा हो जाएगी, लेकिन वास्तव में यह नहीं हुआ, हमारे बैंक पासबुक में यह राशि जमा ना होकर के वो जो है संग्रहित नहीं हुआ है, तो हमारे रोकड़ बही का बैलेंस तो ज़्यादा दिखा रहा है, जबकि बैंक पासबुक का एक्चुअल बैलेंस जो है कम दिखा रहा है, इसलिए इसको क्या करना पड़ेगा, हमको माइनस करना पड़ेगा, इसलिए हमने इसको घटा दिया यहाँ पे, ठीक है। दूसरा दूसरा पॉइंट ये लिखा है कि उसकी पासबुक में तीस रुपये ब्याज के जमा थे, बैंक समाधान विवरण, तो उसकी पासबुक में तीस रुपये जमा थे का मतलब है कि पासबुक में हमारा तीस रुपया बैंक ने जमा किया, तो हमारे बैंक में तो जमा हो गया, लेकिन उसका रोकड़ बही में हमने लेखा नहीं किया था, तो हम क्या करेंगे, रोकड़ बही में उसका लेखा करेंगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हम लिखेंगे बैंक द्वारा ब्याज ब्याज राशि जमा किया लेकिन रोकड़ बही में लेखा नहीं, तीस रुपया करके इसको जोड़ देंगे। क्यों जोड़ेंगे? क्योंकि हमारे बैंक पासबुक में यह राशि जो है जुड़ रहा है, ऐड हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, इसलिए हम उसको क्या करेंगे, जोड़ेंगे, ठीक है। और अगर अगर बैंक ने ब्याज का काटा रहता तो उसको हम माइनस करते हैं, ठीक। तो आपको एक बात याद रखनी है कि बैंक में अगर हम कोई राशि क्रेडिट हो रहा है, जमा हो रहा है, तो हम उसको जोड़ेंगे रोकड़ बही में, अगर लेखा नहीं हुआ है तो। और अगर कोई राशि हमारे बैंक से जो है माइनस हो रहा है, कट रहा है, तो उसको हम घटाएंगे रोकड़ बही में, ठीक है। तो ये दोनों बातों को आपको विशेष ध्यान रखना है, ठीक। आगे चलते ये जो है क्वेश्चन जो है इस प्रकार से बनेगा, ये दूसरा क्वेश्चन है। अब ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर इस दोनों को जोड़ करके यहाँ पे हमने योग लगा दिया। अब इसमें दोनों को जोड़े तो हमारा तेईस सौ अस्सी रुपया। अब यहाँ पर घटाने वाले कॉलम में हम जो भी है उस मद को तेईस सौ अस्सी में से पाँच सौ घटा दिया, कितना आ गया अठारह सौ अस्सी। नीचे में लिखेंगे आप पासबुक अनुसार क्रेडिट शेष, ऊपर में रहता है पासबुक अनुसार डेबिट शेष तो नीचे में रहेगा पासबुक अनुसार क्रेडिट शेष। अगर यही ऊपर रहता है पासबुक अनुसार क्रेडिट शेष तो नीचे में आता है रोकड़ बही के अनुसार डेबिट शेष। इस प्रकार से जो है लिखा जाता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि उसको कैसे बनाना है। तो तीसरा जो क्वेश्चन है वह है हमारा इस प्रकार से, इकतीस दिसंबर 2000 को निम्नांकित सूचनाओं के आधार पर बैंक समाधान विवरण तैयार कीजिए। 31 दिसंबर 2000 को निम्नांकित सूचनाओं के आधार पर बैंक समाधान विवरण तैयार कीजिए। यहाँ पे लिखा है रोकड़ बही अनुसार शेष सैंतालीस सौ रुपये, ठीक। और दूसरा में जो लिखा है रोकड़ बही अनुसार शेष सैंतालीस सौ रुपये को इसको हमको लिख देना है, किसमें लिख देना है, इसमें डेबिट करके लिख देना है रोकड़ बही अनुसार शेष करके। फिर पच्चीस दिसंबर को निर्गमित चेक तीन हज़ार रुपये के जो जनवरी 2001 में भुनाए गए। हम जो है बैंक समाधान जो विवरण पत्र बना रहे हैं वो 31 दिसंबर 2000 को बना रहे हैं, ठीक है। तो इस तारीख तक हमारा बैंक समाधान विवरण पत्र में यह देखेंगे कि ये चेक जो है 31 दिसंबर तक क्या भुनाया गया। भुनाया गया मतलब उसने भुगतान हेतु बैंक में प्रस्तुत किया कि नहीं इस चेक को। अगर भुगतान हेतु बैंक में प्रस्तुत नहीं किया है तो आप समझ जाइए कि उसे जो है हमको क्या करना पड़ेगा, माइनस पहले से हो गया है तो उसको हमको प्लस करना पड़ेगा। चलिए तो इसको एक एक करके बारी बारी से आपको समझाते हैं। पहला जो है यहाँ पर लिखा है रोकड़ बही अनुसार से सैंतालीस सौ रुपये हमको इसको लिख देना है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने लिख दिया क्या, रोकड़ बही अनुसार डेबिट शेष करके लिख दिया, अनुसार शेष करके डेबिट करके लिख दिया हमने चार सैंतालीस सौ चार हज़ार सात सौ रुपये लिख दिया है, ठीक है। ये हो गया सैंतालीस रुपये हमने लिख दिया। फिर जोड़ा करके लिखा पहला निर्गमित चेक जो भुग, जो भुगतान हेतु प्रस्तुत नहीं हुआ। पहला जो पॉइंट था हमारा 25 दिसंबर को निर्गमित चेक तीन हज़ार रुपये का जो जनवरी 2001 में भुनाया गया, मतलब हमारा इकतीस दिसंबर को जब हम बैंक समाधान विवरण पत्र बना रहे हैं उस तारीख तक यह चेक जो है भुगतान के लिए बैंक में प्रस्तुत नहीं हुआ। भुनाया गया मतलब वहाँ से भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ है, ठीक है।
तो ये इसमें क्या हो जाएगा, हमारा तीस हज़ार, तीन हज़ार रुपया हम जब बैंक मतलब चेक जारी करते हैं उस समय हम रोकड़ बही में लिख देते हैं, जिसको भी जारी करते हैं उस व्यक्ति का नाम और बैंक खाते से करके, मतलब हमारे रोकड़ बही से बैंक खाते से हमारा उतना पैसा माइनस कर देते हैं रोकड़ बही के बैंक कॉलम से, ठीक है। लेकिन वास्तव में हमारा पासबुक मतलब बैंक खाता जो है, बैंक में जो खाता है उसमें से पासबुक में से मतलब राशि जो है उतने रुपए माइनस नहीं होता है। तो वहाँ पर क्या होगा, हमारा तो रोकड़ बही का बैलेंस कम दिखाएगा और पासबुक का बैलेंस ज़्यादा दिखाएगा। तो पासबुक का जब बैलेंस ज़्यादा है मतलब इसको भी हम, हमारा इधर रोकड़ बही में कम हो रहा है, मतलब इसको जोड़ेंगे तब दोनों का बराबर आएगा, ठीक है। इसलिए तीन हज़ार रुपये को हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, क्योंकि इसको हमने जब निर्गमित किया था चेक तो इसको माइनस कर दिया था, जबकि वो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ, इसलिए वो तो पैसा कटा नहीं है, इसलिए हम उस चेक, उस पैसे को वापस जोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा जो है, बैंक द्वारा पच्चीस रुपये के चेक विपत्र का भुगतान किया गया। बैंक द्वारा पच्चीस रुपये के विपत्र का भुगतान किया गया जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं है। बैंक द्वारा पच्चीस रुपये के विपत्र का भुगतान किया गया जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं किया गया। तो इसको भी हम लिखेंगे, रोकड़ बही में लेखा नहीं हुआ है, जबकि हमारे बैंक ने पच्चीस रुपये का विपत्र का भुगतान कर दिया, मतलब हमारे बैंक खाते से उतना राशि क्या हो गया, कम हो गया। तो हमारे रोकड़ बही में भी उतनी राशि क्या करना पड़ेगा, हमको कम करना पड़ेगा। इसलिए हम जो है इसको रोकड़ बही में लिखेंगे और हम इसको कौन से पक्ष में लिखेंगे, तो इसको घटाया वाले पक्ष में लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया है क्या, दूसरा बैंक द्वारा विपत्र का भुगतान जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं किया गया। विपत्र, बैंक द्वारा विपत्र का भुगतान जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं किया गया, घटाया, घटाया वाले कॉलम में लिख करके पच्चीस सौ रुपये जो है उसको हम यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा जो पॉइंट है उसमें देखिए, तीसरा पॉइंट में क्या लिखा है, आठ सौ रुपये कितना, हाँ ये चौथा, चौथा में देखिए आठ सौ रुपये का चेक जो बैंक में जमा किया गया था अप्रतिष्ठित हो गया, जिसकी सूचना दो जनवरी को प्राप्त हुई। दो जनवरी को प्राप्त हुई। आठ सौ रुपये का जो चेक बैंक में जमा किया गया था वो अप्रतिष्ठित हो गया, मतलब अनादृत हो गया, भुगतान होने से रुक गया, ठीक है। तो भुगतान नहीं किया बैंक ने, जिसको हम अप्रतिष्ठित बोलते हैं, अनादृत भी बोलते हैं, ठीक। तो आठ सौ रुपये का जो चेक था बैंक में जमा किया था और अप्रतिष्ठित हो गया, तो हमने जब चेक को बैंक में जमा करते हैं तो हम उसको रोकड़ बही में लिख करके जमा करते हैं कि हमारे बैंक खाते में इतना रुपया जमा हो जाएगा करके, लेकिन वास्तव में हमारे पासबुक में इतना राशि जमा नहीं हुआ, तो उसको हमको क्या करना पड़ेगा, उसको हमको माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि हमने रोकड़ बही में उसको जोड़ करके लिख दिया था, है ना, बैंक का मतलब बैंक राशि में उतनी राशि को जोड़ दिया था, तो हमारा रोकड़ बही का जो बैंक बैलेंस है वो ज़्यादा दिखाएगा, जबकि वास्तव में जो बैंक अकाउंट है हमारे खाते का, पासबुक का जो बैलेंस है वो उतनी राशि आठ सौ से कम दिखाए, क्योंकि ये आठ सौ रुपये तो हमारे खाते में डला ही नहीं है, इसलिए कम दिखाएगा। तो हमारे खाते में, में वास्तव में पासबुक में कम दिखा रहा है और रोकड़ बही में ज़्यादा, इसलिए रोकड़ बही से हमको इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि पासबुक का जो बैलेंस होता है एक्चुअल में सही होता है, ठीक है। रोकड़ बही का बैलेंस को आपको कम ज़्यादा करके एडजस्ट करना है, ठीक। फिर तीसरा है, बैंक ने ग्राहकों से सीधे रुपये प्राप्त किए। बैंक ने ग्राहकों से क्या किया, सीधे रुपये प्राप्त किए। यहाँ पर देखिए, बैंक ने ग्राहकों से सीधे रुपये प्राप्त किए का मतलब होता है, हम्म, तो यहाँ पर हमने दोनों उस उस पॉइंट को लिख दिया है कि संग्रहण हेतु, यहाँ पे देखिए, संग्रहण हेतु भेजा गया चेक अप्रतिष्ठित हो गया जिसका लेखा रोकड़ बही में नहीं किया गया। अब उसका लेखा नहीं किया तो हम लेखा करेंगे तो आठ सौ रुपये और यहाँ पर पच्चीस सौ, इन दोनों को जोड़ दिए तैंतीस सौ हो गया। अब एक पॉइंट था कि ग्राहक द्वारा बैंक में सीधा भुगतान को उसको जोड़ेंगे, क्योंकि ग्राहक ने हमारे खाते में डायरेक्ट पैसा डाल दिया, हमको पता नहीं था, बाद में पता चला। तो जब हमारे खाते में जब पैसा डला है और हमारे रोकड़ बही में नहीं डला है, मतलब नहीं लिखा है, तो हम उसको लिखेंगे और किस पक्ष में लिखेंगे तो उसको जोड़ेंगे, क्योंकि प्राप्ति है इसलिए हम उसको जोड़ेंगे तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ेगा, ठीक है। तो इसलिए हम इसको क्या कर दिया, ग्राहक द्वारा बैंक में सीधा भुगतान करके बारह सौ रुपये जोड़ दिया। तो तीन हज़ार और बारह सौ कितना हो गया, बयालीस सौ रुपये हो गया। अब इन इसका क्या कर देंगे हम, सैंतालीस सौ में बयालीस सौ जोड़ दिए, कितना हो गया, आठ हज़ार नौ सौ। अब ये जो घटाया मद है उस घटा, इसके जो राशि है उसको हम घटा देंगे, ऊपर वाले से नीचे को घटाए तो कितना आ गया, छप्पन सौ। तो पासबुक के अनुसार क्रेडिट सेस करके लिख दिया हमने, छप्पन सौ रुपये करके लिख दिया। तो इस प्रकार से जो है आपको जो है तीसरा नंबर का जो क्वेश्चन है उसको बनाना है, ठीक है। और ये तो ये तीन क्वेश्चन जो है आपसे बन जाएंगे। ठीक उसी प्रकार से चौथा क्वेश्चन भी है और पांचवा क्वेश्चन भी ठीक उसी प्रकार से बनेगा। देख लीजिए, मैं आपको एक बार ऐसे समझा दे रहा हूँ कि किस प्रकार से इस प्रश्न को बनाना है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए, ये चौथा जो क्वेश्चन है वो है एक व्यापारी की रोकड़ बही इकतीस मार्च 2000 को अठारह हज़ार रुपये का शेष प्रकट करती है, परंतु यह शेष पासबुक के शेष से मेल नहीं खाता, क्योंकि तो यहाँ पर लिखोगे रोकड़ बही के अनुसार डेबिट शेष अट्ठारह हज़ार रुपये, फिर सात सौ नब्बे रुपये का चेक जो पच्चीस मार्च को भेजा गया, जो पाँच अप्रैल को पासबुक में क्रेडिट हुआ, मतलब इकतीस तारीख तक यह जो है पासबुक में क्रेडिट नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ठीक। ये क्या हो जाएगा, पहला वाला सात सौ नब्बे रुपये का चेक। चलिए इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बता देता हूँ, अच्छे से बताएंगे इसको, फिर नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा तो दिक्कत होगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नए जो क्वेश्चन है इसके बैंक समाधान विवरण पत्र के, उसके साथ हम फिर से वीडियो बनाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा कॉमर्स के स्टूडेंट तक।